दुप्रिंट की यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करें और ताजा अपडेट्स पाने के लिए बेल आइकन दबाएं दिल्ली सरकार पिछले कुछ दिनों से कोरोना को काबू पाने के लिए दिल्ली के लोगों के साथ मिलके केंद्र सरकार के साथ मिलके कई सारे कदम उठा रही है आज की स्थिति ये है कि दिल्ले में अभी तक 26 केस हुए हैं कोरोना के जिसमें से एक वेक्ति की डेथ हो गई इसमें चार केस ऐसे हैं जो लोकल एक आदमी से दूसरे आदमी को फैले हैं बागी 22 केस हैं जो बाहर के देशों से आए थे बीमारी लेके तो एक तरह से फैलने का सिलसला भी अभी कोई बहुत तेजी से आगे नहीं बढ़ रहा लेकिन हम लोगों को अपनी तरफ से सारी एहतियात बरतनी है क्योंकि जो दुनिया भर में हम लोगों ने देखा है कि जब यह फैलना चालू होता है तो इतनी तेजी से फैलता है कि फिर किसी के काबो में नहीं आता हम लोग इटली इरान चाइना इन सब के एक्जामपल्स देख चुके और हम नहीं चाते कि हमारे देश के अंदर दिल्ली के अंदर इस तरह की प्रिस्थिति बने तो इसके लिए भी कदमों की वज़े से आप सब लोगों को बहुत तकलीफ हो रही है दिक्कते आ रही है लेकिन एक चीज अपने को ध्यान रखनी है अगर आपको अपने को करोना से बचाना है तो आप ही बचा सकते हो कोई और आपको नहीं बचा सकता जितने कदम आपको बताए जा रहे ह जितनी एहतियात बरतने के लिए आपको कहा जा रहा है अगर वो सारे कदम आप अच्छे से पालन करें तो आपको कोरुणा नहीं होगा जो आपको कहा गया कि किसी से हाथ न मिलाईए। दूसरा बार बार पूरा दिन हाठ दोते रहे साबुन से हाथ दोते रहे ताकि आपको अगर कहीं पे छूभी दिया जहां पे कORA चौरुबी धा और अगर आपके हाथ में आ भी गया तो कम से कम आप जब साबुन से हाथ दो लेते हैं तो वो ठीक हो जाता है तो जितनी भी और भी लोगों से distance बना के रखे हैं जादा से जादा घर में रहें अभी थोड़े दिन अगर हम घर में रह जाएंगे तो कोई समस्या नहीं है जादा से जादा घर में रहें बहुत जादा जरूरी ना हो तो घर के बाहर ना निकलें ये बातें अगर हम follow तो हम करोना से बच सकते हैं अपने परिवार को भी बचा सकते हैं अभी पहले हम लोगों ने order जारी किये थे दिल्ली के अंदर 20 लोगों के एक साथ एकठा होने के उपर आज उसको हम revise करके 5 लोग कर रहे हैं order जारी अभी होने वाले हैं कि 5 से जादा लोग एक जगे एकठे ना हों और अगर कहीं हैं भी तो अपने बीच में एक एक मिटर का फासला रखें कई जगे ऐसे होती हैं जहां पर लाइने भी लगनी होती हैं वहां भी एक एक मिटर का फासला लाइन भी अगर लगी है तो एक एक मेटर का फासला अपने बीच में रखे हैं कल प्रधानमंत्री जी ने एलान किया है जनता कर्फ्यू का उसको मद्दे नजर रखते हुए कल ट्रेंज भी नहीं चल रही है मेट्रो भी नहीं चल रही है कई सारे ओटो टैक्सी भी सड़क पे नहीं होंगे हमने इस बारे में काफी विचार किया कि क्या सारी बसे सड़क से बंद कर दी जाएं तो उसमें एक ये विचार आया कि अगर सारी बसें हम लोगों ने बंद कर दी तो जो अमरजेंसी जिन लोगों को होगी उन्हें दिक्कत हो सकती है तो कल हम 50% बसे सड़क पे कल नहीं चलाई जाएंगी एक ये कदम उठाया जा रहा है कि जो बाहर से लोग आये थे उनको कॉरेंटाइन किया जाता है जब उन लोगों को हमने सरकारी जो विवस्था थी वहाँ पर कॉरेंटाइन किया तो कुछ जो लोग थे उनको वहाँ की कंडिशन्स पसंद नहीं आई वो हो सकता है लग्शूरियस चीज़े चाते हो तो उनके लिए कुछ होटलों में इंतिजाम किया गए थे तो उन होटलों के अंदर वो खुद की पेमेंट करके रह रहे हैं पेड फैसिलिटी थी तो अब ऐसे जो कॉरेंटाइन वाले रहे रहे हैं लोग 14-14 दिन के लिए उन होटलों में ऐसे लोगों के लिए उसके उपर GST की माफी दी जा रही है सरकार की तरफ से उस पर GST चार हैं इसकी वज़े से बहुत सारे गरीब लोग जो हैं उनके उपर मार पड़ रही है ध्याड़ी मजदूर वाले ऐसे लोग हैं जो रोज अपना कमाते थे खाते थे उन लोगों के कई लोगों के ध्याड़ी चली जा रही है इसकी हम लोगों को बहुत ज्यादा चिंता है हम नहीं चाहते कि कोई भी व्यक्ति भुखमरी का शिकार हो उसके घर में खाने को भी ना हो हमने इसके बारे में काफी विचार किया एक सुझावी आया कि पूरी दिली में जगे जगे किचन लगा दिये जाएं और लोगों को खाना बना के मुफ्त खाना बाटा जाए इसमें ख एक राषन की दुकानों के जरिए तो दिली में लगबग बाशतर लाख लोग हैं जो राषन की विवस्ता से जुड़े हुए हैं दो ख्रोड की जन संख्या में बाृत्तर लाख लोगों को हर महीने राशन मिलता है उनका हम राशन बड़ा रहे हैं थोड़ा सा वैसे तो ज पिर भी एक आदमी को चार किलो गेहूं और एक किलो चावल मिलता है पांच किलो हम इसका 50% इंक्रीज कर रहे हैं अभी इस महीने के लिए तो साड़े साथ किलो राशन एक व्यक्ति को दिया जाएगा और वो फ्री दिया जाएगा अभी तक दो रुपे किलो गेहूं के लेते और हम कोशिश ये कर रहे हैं कि अप्रेल महीने का राशन जो है जो डेड़ गुना राशन है अप्रेल महीने में जो अप्रेल महीने का राशन आपको 30 मार्च से ही देना चालू कर दें इतना समय हमें लग जाएगा कि इंदर सरकार से प्रोक्योर करने में और ट्रांसपोर् पार्च से ही हम लोग लागू कर दें, मेरी सब लोगों से जो भी राशन लेने जाएंगे उनसे विंती है कि वहां पे भी राशन के दुकान पे भी भीड़ना लगाएं, अगर लाइन में लगें तो थोड़ा सा लाइन में एक-एक मीटर का फासला दे के लगें, सब को राश परसों आ जाना लेने राशन और 30 तारिक तक आप सब लोगों को 30 तारिक से राशन मिलना चालू हो जाएगा तो लगबग 72 लाख मतलब 18 लाख के करीब फैमिली इस से राशन में कवर हो जाएंगी जो कि मैं समझता हूं कि सबसे गरीब परिवार दिल्ली के हैं वो इस से उनक पांच लाख बुजुर्गों को हर महीने पेंशन देती हैं उनकी पेंशन को भी हम लोग डबल कर रहे हैं लगबग एक लाख विकलांगों को हर महीने पेंशन देती हैं उनकी पेंशन को भी डबल कर रहे हैं ये इसलिए कर रहे हैं ताकि हर परिवार के अंदर ये सब लोग काफी गरीब परिवार उसे आते हैं और ये वो सब गरीब परिवार हैं जिनको कोरोना की वज़े से सबसे ज्यादा मार झेलनी पड़ेगी तो इनके घर में एक तो राशन पहुंचा दिया सब लोगों के घर में और एक थोड़ा-थोड़ा एक्स्ट्रा पैसा आएगा तो हम समझते हैं कि कोरोना की जो मार है उससे इनको थोड़ी सी मदद मिलेगी जो होमलेस लोग हैं बेघर लोग हैं जिनका कोई घर नहीं है जो सडकों पर सोते हैं उनके लिए नाइट शेल्टर्स जो हमारे हैं नाइट शेल्टर्स में हम खाने का इंतिजाम कर रहे हैं न हमें ज्यूम कर रहे हैं वहां बेघर लोग ही आके खाना खाएंगे लेकिन जो भी आके वहां खाना खाए हमारे नाइट शेल्टर में वह खाना खा सकते हैं मेरी खासकर मैंने दो दिन पहले भी अपील की थी सभी बुजुर्गों से खासकर 60 साल से उपर के जितने बुजुर्ग हैं जितने हमारे लोग हैं उनको हाट जोड के विंती है का्व कॉरोना बजुर्गों के लिए थोड़ा जयादा खतरनाक है आप लोग सुबह सुबह वॉक के लिए निकलते हैं मेरी आप से विंती है थोड़े दिन वॉक बंद कर दीजिए घर में योगा कर लीजिए घर में और तरह तरह की exercise कर लीजिए लेकिन थोड़े दिन के लिए walk बंद कर दीजिए और अपने घर में भी जब रहें तो अपने नौकरों से और हो सके तो जरूर पड़े तो family member से भी थोड़ा सा distance बना के रखिए अपने घर के अंदर भी अलग कमरे में रहें तो ज्यादा अच्छा रहेगा अभी lockdown हम नहीं कर रहें लेकिन अगर आपकी सेहत के लिए आपकी जिंदगी के लिए आपको बचाने के लिए हमारी दिल्ली के लिए हमारे देश के लिए जरूरत पड़ेगी तो हमें हो सकता है lockdown भी करना पड़े लेकिन अभी इसकी जरूरत हमें नहीं लग रही तो जो भी कदम उठाएंगे आप सब के साथ मिलके उठाएंगे अपने सब की सेहत के लिए उठाएंगे बहुत बहुत शुक्राइब